मिलेगा यह कुछ निक हमाचर की 90 प्रतिशक जो जनसंचा है वो गौव में हैं लोगों ने खेती करना छोड़ दिया है और जो खेती करते थे वो खेती करना नहीं चाहते क्योंकि राशन के जो डिपू है उसमें 2 रुबे की लो हमें ग्यों मिलता है और 3 रुबे की लो चाव जो बात कर रहें ते वीसी साह हमने उनिवस्टी के वारे में बता रहे थे तो मैं सोच रहा था कि नेचरू खेती को कैसे जोड़ा जाए अब किसान क्यों करेगा अब मैंचरू खेती कैसे हो सकती है आप तो पड़के कर रहे हैं लेकिन हमने माता-पिता को देखा है तो कैस बात किसे करते हैं जिस घर में पलशू होता उसी घर में मैंचरू खेती हो सकती है आप कोई बोले हैं की नेचरू खेती कर दी मब अब किषला और क्यासे किसाना की आइभ को बढ़ायाMart करेगा है हम कोशिश कर रहे हैं कि पड़के जमीन है में उसको एक एक एसोड इंकम घ में प्रफधान करना चाहते हैं कम से कम किसान की आए तो बढ़ेगे कैसे बढ़ेगे अब सब लोग कहते सरकारी रूजगार मिन जाए हम चाहते कि किसान की आए ऐसी योजना लाई जाए जिससे 20 और 25 जार उसे घर बैठ कर लाई नाइचर खेती का मिले इस रिष्टि से भी अवरी स्था काले समय में ताम करेगे इस तर्फ जोड़ना पड़ेगा और हम प्रते इंहान सफाज खेति में कुछ परिवारां को नाइचर खेती से जोड़ेगी और उसका जो भी नाइचर खेती से पैदा होगा वह सब्ट गोसा सब्सक्रइड है, जा उन्हाना चाहता है. मैं अपनी सब्सक्राइब के बारे में यह बताना चाहता हूं कि हमारी आर्टिक्ष्टिक कोई ज्यादा ठीक नहीं है लेकिन शिक्षा की शेतर में हम किसी भी परकार की कमी मीना नहीं देना चाहते हैं इसलिए हमें अभी कुछ दिल कहलें शेक रूट पर यहां से सुप्रीट की आगे लेकिन शिक्षा की क्वालिटी में भी सुधात होने की बहुत जरूर्ट है मविश्या में शिक्षा किस्तत ही हो और अगर हम टेक्नॉलजी से लेस नहीं होंगे वर्ड टेक्नॉलजी के अधार पर बहुत आगे बढ़ गया है इस्राइल जहां पाने की बूर्ट तक ही होती है अग्रिकल्चर सेक्ट्रों में मात हमें दे रहा है यह चेत्रों में हमें Artificial Intelligence का है और Genetic कभी एक और नहीं टेक्नॉलजी का विकास हुआ है उनका प्रियोंग भी हमें करना पड़ेगा हमारी आर्किंस्किती बहुत कभ्यों है हमारी आये सभी साथमा से सौ रुपया है माल लीजिए और हम खर्चा कर रहे हैं पर एक वर्स एक सुससतर पर अब कर्ट लगने शुरू हो चुपे आप देखें किसी प्रिवाज की आए अगर एक हजार प्या और सारा सौ प्या हमेहने खर्च करता है तो आप दाये उस साथ सौ प्या वो कहां से लेगा वो साथ सौ रुपया उधार लेगा कर्जा उठाएगा और एक समय कर्चे वे यह प्रदेश दुच जाएगा आज इस सवागार में बैठे सभी लोग उन पर एक लाग दो हजार क्रोड पे कर्चा है पिछली सकार से हमें 75,000 क्रोड पे कर्जा देना 10,000 क्रोड पे की लाइवरिटी जाज सकारी कर्व जाएगी जो पैंशन की सिस्पे कमिशन की हो हमारे उपर है कुछ कर्जा हम दे सहारे हम हमेशा इस परदेश को चलाते रहेंगे अब तो कर्जा देने वाले भी थोड़ा थोड़ा हाथ पीछे खिंच रहे हैं भारा सरकार में भी हमें कर्जा देने की लिमिट जो है पिछले साल 14,000 क्रोड थी इस वाच्छा 600 क्रोड पे हैं उससे भी हाथ किसली है तो हम हम कैसे हैं हमांशर प्रदेश की अर्फ बिवस्ता को पड़ड़ी पहला हैं हम ने बजक में इस तरवघबा का प्रभ्वां किया कुछ हम गड़े फैंसले ले रहे हैं वह कड़े फैंसले की विविश्य की युव्ण पीरी के लिए ले नहीं है ताकि विवीश्य हैं आप भविश्या है हमारे कल को आने वाले कल के आप नेता है कल को आने वाले कल के आप साइंटिस्त है आप लोगों को ये तैय करना है कि भविश्या में हमाचल प्रदेश कैसा हो उस प्रकृतिक सुंदरे का हमें ध्रौन करना है उस जलवाईयों का हमें ध्रौन करना है ज अब हमें अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए इन शेत्रों में ज्यादा दिहान देने की जूरत है। इसलिए मैं बार बार कहता हूं, आपने मेरी कई बार सुना होगा कि हमें एक ऐसा प्रदेश बनाना है। पहले तो उसके अर्थ बिवस्ता को पटड़ी पर लाना है और जब अर्थ बिवस्ता पटड़ी पर आएगी आने वाले दस साल में हमाचल प्रदेश इंदोस्तान का सबसे समरित शाली और सबसे अमीर राज़ा रनेगा यह सरकार की प्रदेश इसके लिए हम नियम बदल रह हैं हर प्रकार से विवस्ता परिवर्तन में लगे हुए हैं मैंने हमेशा से यह कहा हमारे परिवार से कोई राज़ने दी में नहीं का करमचारी के रिए थे मैं हमेशा से कहता हूँ कि हम सब्सक्ता सुप के लिए नहीं आया विवस्ता परिवर्तन करने के लिए और इस ሉvideoisuðan of the stage बाता चाहिए यानि कि पैदा होने के लिदा चाहिए कि कि इसी की बैच्छे के पैयदा होने के बात या która होने के बात एकसीडेंट में माता पिता का धिहात हो जाता है कुछ तो अपने रिश्टेदारों के पात चाहिते हैं जिश्ते दारों में भी कितना ख्यार रखते हैं, हमने कहां कि इन बच्चों का ख्यार पैदा होने के बाद से 27 साल तक हमाचस परदेश की सर्कार रखते हैं। ख्यार प्यार पैदा हमाचस परदेश सर्कार देगी। उसके रोष्ते का खर्च पूरा सर्कार देगी। इसके अरावा घर्च पढ़ाए का खर्च ओग जिस तरह हमारे मावाब अपने बच्चे जब Красळ में रहते हैं उनके के फौकट मानिवी देती हैं। हमारी सरकार में नहीं किया कि प्रतेक बच्चे को 4,000 प्या पर मंद तौपिक मनी लेगी। और उसको जब तक प्यस्टी करना चाहता है, एंफिल करना चाहता है, कुछ भी पढ़ना चाहता है, सारा ख़र्च उसका सरकार देगी। जब प्यस्टी करके अपना स्टार्ट अप शुरू करना चाहेगा तो 2,000,000 प्यान अदान के लिए उन में देगी। कई वास बच्चों के पास जगा नहीं होगी, जो अनाद बच्चे उचे हैं, उनकी जगा नहीं होती है। सरकार उसको 3,000,000 प्यास को मकान बनाने के लिए भी देगी। और उसकी शादी के लिए, बेटा या बेटी की शादी के लिए, 3,000,000 प्यास भी उप्लक्स करवाईगी। ये सरकार की पहली योशना है, जो ध्रातर पर अभी आई है। ये समाज के उस वरत को शूरे ही है। क्योंकि जिनकी कोई आवाज नहीं होती है। करमचारी की वाज होती है, आप खाक्रों की वाज होती है। लेकिन ऐसा वरत जो समाज में काफी कुंठिक महसूस करता है। अपने भाव को दुआए रखता है। तो अपने मावा कोखो देता है। तो उसके मन में भाव रहता है। कि मेरी मुझे आगया नहीं मले समय में कौन देखेगा। इस जिसी हमने मुख्यमत्री सुकाश्रे को योजना बनाई। और इसको कानूनी रूप दिया। यानि कि हिंदुस्तान का पहला कामून मुख्यमत्री सुकाश्रे कोश्ट के दहत बना। जिसमें अनाथ वच्चों को चिवजन रूप दिस्टेट का दर्शा दिया लिया है। यह हिंदुस्तान का पहला कामून। दूसरा हम कैसे आतम निर्वर हनेंगी। किस प्रदार हम आगे बढ़ेंगी। हमें इस दिश्टी से भी सोचना पड़ा। हमने देखा कि हमारे डीजल में हजार रुपया खर्च हो रहा है। हमारे पर्याड़ बढ़ में लाक रुपया खर्च हो रहा है। इसलिए हमने युवाओं को आप लोगों को छेस्टो सिक रूड़ बेती राजीव रांदी स्कार्ट अप यूजना का चुब राम किया। और स्कार्ट अप यूजना में अभी हम पहले पेज में की टैक्सी दे रहे हैं। जिने कि सरकारी विवागों में जितने भी गाड़ियां हीजियर से चलती हैं तो उसमें डवल खर्चा आता है। एक तो सरकार को ड्रैवर रखनें पढ़ते हैं। गाड़ी देनी पढ़ती है। उसकी मुंटेनियस पर डवल खर्चा आता है। तो पहले पेज में हम 500 पर मिट दे रहे हैं। और उसमें रिस्पॉंस बहुत अच्छा है। उसमें में जाता हूं। वो इतनी अच्छी गाड़ी है। इसलिए हमने जब उसको प्रेक्टिकल देखा तो सबसे पहले हिंदुस्तान का पहला डिपार्टमेंट ट्रांस्पोर्ट विवाग को आपने अलेक्टिकल किया। और आज 500 टैक्सी पर्मिट हम जारी कर रहे हैं। जो यह टैक्सी पर्मिट टैक्सी वाला लेगा। उसको हम 10 लाग पर 5 लाग प्या सबसेटी देंगे। और 40,000 प्या पर मां अशोर्ड इंकम देंगे। यह पहली स्टार्टप यूजना हमारी है। दूसरी स्टार्टप यूजना सोलर पावर से संब्धित आने वाली है। तीसरी स्टार्टप यूजना आपके डिपार्टमेंट से हैं। आपकी जो यूजनस्टी के पूर्सिजर उन से संब्धित आने वाली हैं। कर्चत और बौटी कर्चत से सब्धित हमारी पीसी दिनाना है। चेस्तों इस योजना के दर्व तुबारा आपको सबसीरी मिलेगी और आप अपना काम कर सकेगे। अब सोलन पावर में क्या है। अब मैं पूरे हिंदुस्तान में जाता हूँ, बाहर भी गया। तो कई हमाचर के सब लोग क्या मिलते हैं अब फॉस्केट्रिटी सेक्टर में। कुझे अभी मैं हधरवाद गया। वहां भी माचर की बीटर मिले। मैंने सोचा यार यार युकिन ही दूर जाकी बीस हजार प्रयाप हमारे। हमारी सब्कार इस आने वाले बीश पच्चेस दिन में जिसके पास तीन भीका जगा होगी या छे करनाल जगा होगी। हम एक ऐसी युजना अपने युवाँ को लेके आ रहे हैं कि बीस हजार प्रयाप पर मन उसको सब्कार देगी और उस पर सोलत बावरत रुज़त लगाए। यदि कि बीस हजार प्रयाप आपको सब्कार देगी और पच्चिस साल का आपके साथ एग्रिमेंट करेगी ताकि आप सोरोजगार की तरफ जाए। तो वो सोरोजगार की द्रिश्टी से भी हमारी सब्कार कारे कर रही है। मैं सिर्फ युवा साथियों के यह कहना चाहता हूं। कि आप लोग हमारी उमीद है। आप लोग हमारी आशायद है। और आप लोग मविश्ट की चुनोती का सामना करने के लिए हमेशा से प्यार है। युवा भारत का नेमान होना पूरे विश्ट में। आज युवा भारती हैं जो हमारे समय के वर्ल्ड की टॉप 30 कंपनियों का आज रिजन्टेशन। वर्ल्ड की टॉप 30 कंपनियां के CEO भारती हैं। इससे बड़ा जौरत और क्या होगा। कि हमारे युवा पूरे वेल्ड में आज अपना चिंडा फैरा देगा दोस्तों साथ जिस रास्टर में हम पर राज किया अंग्रेजियों के ब्रिटी शित्काव में हम शाशन में हम पर राज किया आज उसमें एक हिंदुस्तानी 75 साल वाद आज आज ब्रिटी सब्सक्राइए है यह हमारी कुल्चर है तो हिंदुस्तान की जो संस्क्रिती और कुल्चर है पुविश्यक का सबसे मजबूत संस्क्रिती है सबसे मजबूत कल्चर है इसको बना कर रखना है अपनी जो हमार्चत की संस्क्रिती है जहां हतितिर और मेमान को देखता समान समझा जाता भग्मान सरूर समझा जाता इसको बनाने का धेली भूईशय में आपके हाग में है यही मैं आपको कहना चाहता हूं कि आने वाले समय में यूवां का भूईशय अजबल है और इस अजबल भूईशय के लिए आपको हमेशा प्यार रहना है और चनूतियों का सम्मन रड़ाई की तरह नहीं यूद की तरह करना है सबोता आके पहुंच जूमेगी इपनी सब्सक्तों के साथ आज़का बहुत बहुत नहींगा है जय रहे जय रहे